हेलो एवरीवन, तो आज हम एक इंटरेस्टेड, एक्चुअली में नॉट टॉपिक बोल सकते हैं, इंटरेस्टेड बुक पढ़ने चाह रहे हैं, वो है आपका computer. पहले भी पढ़ा होगा आपने यूट्यूब में, हर जगह आजकल अवेलेबल है, लेकिन हम कुछ अलग से पढ़ने की कोशिश करेंगे, क्योंकि आपने देखा होगा computer आप जितने अच्छे से पढ़ो बट ऑलमोस्ट क्या होता है कि आप क्वेश्चन गलत करते हो। दस में से हार्डली आप अच्छा भी पढ़ लोगे तो सात आठ क्वेश्चन अटेंड कर पाते हो, हार्डली दो तीन तो गलत करते ही हो आप मोस्टली। क्यों एक्चुअली क्यों होता है ऐसा? आर्यंस ले आते हो, रट लेते हो जो है, सही मायनों में समझो ना तो computer एक टेक्निकल सब्जेक्ट है। ये नहीं है कि रटा मार दिया जी ठीक है, प्राइमरी मेमोरी ये सेकेंडरी में इनपुट याद कर दिया ये ये, इतने घुमाने वाले क्वेश्चन बनते हैं ना तो काफ़ी मुश्किल हो जाती है। हाँ, जिसने अगर पहले अच्छे से पढ़ा है तो ठीक है वो ना देखे, लेकिन मुझे उम्मीद है कि कुछ ना कुछ नया सीखोगे आज आप। आज तो चलो हम बेसिक से स्टार्ट कर रहे हैं computer, धीरे धीरे हम आगे ऊपर बढ़ते रहेंगे। आज बिल्कुल बेसिक करेंगे, जो बिल्कुल कुछ बेसिक बच्चे हैं उनको पढ़ाएँगे। आप ये मत बोलना कि सर क्या पढ़ा रहे हो यार, ये इंट्रोडक्शन ये इतना बेसिक सा, ये तो हमने पढ़ा है। बट फर्स्ट डे आज हम नीचे से स्टार्ट कर रहे हैं। बोलते हैं ना कि घर बनने के लिए अगर बेस सही होगी तो डेफिनेटली आपका जो घर होगा वो काफ़ी स्ट्रांग होगा। तो वैसे ही आज हम सबसे पहले स्टार्ट करेंगे computer. ओके, तो computer की डेफिनेशन बोलने से पहले मैं आपको ये एक समझाना चाहता हूँ चार्ट जो मैंने एक अपने में, में रिप्रेजेंट किया है ताकि आप अच्छे से याद कर पाओ, आपको रट्टा याद करने की ऐसा कुछ दिक्कत ना हो, क्योंकि रट्टा में जाहिर सी बात है आपको शॉर्ट टर्म के लिए याद रहता है, एग्जाम में आप गलत कर देते हो। तो सबसे पहले computer, तो computer का जो आपका है सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे, लेट्स सी। अब अगर आपको स्क्रीनशॉट मारना है तो आप मार सकते हैं इस चीज़ को, फिर मैं समझाऊँगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। तो सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे। ओके, इंट्रोडक्शन में क्या होगा आपका concept, what is computer, father of computer, bits, data, nibbles, ये आपका बेसिक चीज़ें हम करेंगे कि इनपुट कहाँ से आता है, आउटपुट क्या है, बेसिकली computer के क्या फीचर्स है, बेसिक बेसिक सा, ज़्यादा नहीं जाएँगे हम, बेसिक सा जो computer का इंट्रोडक्शन करना है ओवरऑल, ताकि आप computer समझ पाओ है क्या। तो उसके बाद हम पढ़ेंगे fundamental of computer, most important. ये हर बार एक दो क्वेश्चन तो बनते हैं यहाँ से, नो डाउट। देखा है मैंने पहले भी पेपर, अगर आप भी कोई एसएससी का या किसी स्टेट पीएससी का या जेकेएसएसबी या किसी भी स्टेट का पेपर उठा के देखोगे ना तो definitely you will see there कि आपने इससे दो तीन क्वेश्चन आए होंगे। ओके, उसके बाद एवोल्यूशन और हिस्ट्री ऑफ computer. ये किसमें है? इंट्रोडक्शन, ओके डन। फिर फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर्स पढ़ेंगे और इसके अंदर कुछ टॉपिक्स है जो फंडामेंटल के अंदर आते हैं और इससे क्वेश्चन आता है। तो सबसे पहले हम एवोल्यूशन और हिस्ट्री ऑफ computer देखेंगे। एक्चुअली में ये फंडामेंटल है क्या, ये पढ़ने से पहले तो आप बोलोगे ना चलो ठीक है सर ये फंडामेंटल में आते हैं, एवोल्यूशन आता है, जनरेशन आता है, बेसिकली फंडामेंटल है क्या? बात तो सही है भाई कि फंडामेंटल है क्या। तो आज हम समझने जा रहे हैं what do you mean by fundamental. Fundamental means basic, नहीं समझे? इट मींस बेसिक। इसका मतलब ये है कि जो इसमें जो पार्ट्स है जो फंडामेंटल्स में आते हैं, या इसके कोई computer के कंपोनेंट्स हो, computer का कोई भी ऐसी चीज जिससे ये फर्दर चीजें डेवलप हुई, अगर वो नहीं होता तो शायद हार्डवेयर नहीं होती आज। होती हार्डवेयर की, अगर आपका सीपीयू नहीं होता तो हार्डवेयर कहाँ से आती? मतलब इसका, इसका कहने का सिंपल मतलब है कि उसके बाद वाली चीजें आपके पास नहीं होती। जैसे आपका ये आपका आ गया फर्मवेयर आ गया, सॉफ्टवेयर, उसके बाद ये नहीं, नीड ही नहीं पड़ती क्योंकि ये ही नहीं होता। तो ये फंडामेंटल है, बेसिक है, इसके बिना computer कुछ भी नहीं है, तो इसलिए इसको फंडामेंटल बोलते हैं। ऐसे तो देखो तो सब नीड है, ऐसा कुछ नहीं है कि एक चीज का भी काम नहीं करते, लेकिन एक बेसिक सा होता है कि मोस्ट इंपॉर्टेंट। जैसे अब बॉडी में तो किडनी निकाल दो अगर आप, तो आप बोलोगे सर ब्रेन ही इंपॉर्टेंट है, किडनी दोनों निकाल दो, ऐसा नहीं है, kidney is also important, but जितना ब्रेन इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है उतना शायद किडनी नहीं करती है, करती तो सारा है। समझे ना कि कहने का मेरा क्या मतलब है कि इंपॉर्टेंस हायरार्की में अगर आप देखो तो ऐसे तो हर जगह अपनी इंपॉर्टेंस है, लेकिन अगर हायरार्की में देखो तो these are the most important और इसी से ये सारे डेवलप हुए हैं। तो that is all the definition of fundamentals of computer. Okay, evolution, evolution में हम पढ़ेंगे computer से एक्चुअली computer कैसे, मतलब हिस्ट्री आप कह सकते हो कि फर्स्ट जैसे एबैकस कम ये था, उसके बाद धीरे धीरे वो आए टेबुलेटिंग मशीन वगैरह वगैरह, वो हम उस पूरे अरेंज में पढ़ेंगे, बट डीप में पढ़ेंगे। अभी ये तो मैं जैसे आपको एक आउटलाइन बता रहा हूँ ताकि आप इजी ग्रेप कर पाओगे क्या क्या टॉपिक हमने कवर करना है और कैसे लाइन में करना है। ओके, तो ये आ गया आपका एवोल्यूशंस में computer कैसे बना, कैसे बना, क्या हुआ, क्योंकि अगर ये नहीं हमें पता होगा तो शायद आगे पढ़ने में हमें वो मज़ा नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि जब आप बेसिक नहीं ना आपका अच्छा होता है कि भाई हाँ फर्स्ट कब मेहनत, एफर्ट, सबसे पहले एफर्ट क्यों आए, सोच क्यों आई computer बनाने की बेसिकली। तो जब आप ये सब नीचे से पढ़ते हो ना कंसेप्ट लेके, तो आप, आपको आगे बिल्कुल दिक्कत नहीं होती। ओके फाइन। तो उसके बाद आपको पढ़ना है generation of computer, most important.
जनरेशन ऑफ computer, ये तो पहले भी पढ़ा होगा आपने, ऑलमोस्ट मुझे उम्मीद है कि जो आप देख रहे हो तो सबने पढ़ा ही होगा, लेकिन फिर भी मैं आपको ये बाद में डीप में पढ़ाऊंगा, अभी जस्ट मैं एक आउटलाइन बता रहा हूँ। तो ये, ये मतलब नहीं कि अगर आपने पहले पढ़ना है तो आप नहीं देखोगे, जिन्होंने देखा है वो उनकी रिवीजन हो जाएगा, और जिन्होंने अगर पहले पढ़ा है तो इतनी तो मैं ट्रस्ट के साथ बोल सकता हूँ और गारंटी के साथ बोल सकता हूँ कि कुछ ना कुछ नया वैल्यू एडिशन आपको ज़रूर करूंगा, कुछ ऐसे नई चीज़ें आप सीखोगे। आगे तो कई बहुत अच्छी चीज़ें आपको मैं बताऊंगा जो शायद आपको किसी भी यूट्यूब पे नहीं मिल सकती। You can go and check there, अगर मिली तो तब मुझे बताना नीचे कमेंट सेक्शन में कि सर हाँ यह तो आपने हर जगह मिल रहा है, आपने क्या नया पढ़ाया है। हाँ अभी बेसिक है, बेसिक तो हर जगह सेम ही होता है you know, but फिर भी कुछ अलग वे में मैं पढ़ाने की कोशिश करूंगा। उसके बाद टाइप्स ऑफ computer आ गया। एक्चुअली जो आपका टाइप्स ऑफ computer है ये मतलब टाइप्स, टाइप्स के अंदर भी तीन आते हैं, depend on the size. Size मतलब बड़ा है तो मैं, जैसे आपका आ गया सुपर computer आ गया, बड़ा computer, मेन फ्रेम, वैसे ही मिनी computer, माइक्रो computer, मतलब कि कितना साइज में डिपेंड है। छोटा है तो अलग, बड़ा उसके, उसके बड़ा अलग, मतलब साइज के बेस पे हमने इसको डिफाइन किया है। तो ये हम बाद में डीप में पढ़ेंगे, उसकी टेंशन नहीं लो आप। उसके बाद वर्क, वर्क के बेस पे, तो वर्क क्या है आपका स्पेशल पर्पस, जैसे आपका सुपर computer है तो आप नहीं ना यूज कर सकते हो, चलो ठीक है टक टक करो तो घर में ले आओ तो चलो, नहीं ना कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि सुपर computer स्पेशली रिसर्च या इस तरह के चीज़ों में यूज होता है, तो इसलिए हम नॉर्मल यूज नहीं करते। और एक आ गया आपका, इसमें आ गया आपका पर्पस आ गया आपका जनरल पर्पस computer आ गया। एक साइज तो मैंने आपको बताया, साइज के बेस पे करना, super computer, main frame computer, that's all about, okay. फिर वर्क, वर्क के बेस पे आपके तीन होते हैं इसके अंदर। एक आपके आपका, आपका एक आ गया सबसे पहले, सबसे पहले एनालॉगी, ओके ये चेक कर रहा था याद नहीं। उसके बाद एनालॉगी के बाद आपका आ गया डिजिटल, और तीसरा आपका आ गया हाइब्रिड। तो एनालॉगी क्या है एक्चुअली बाद में पढ़ेंगे, फिर भी मैं आपको हाईलाइट्स में बताऊंगा। एनालॉगी मीन्स जिसमें आपका ना नंबर नहीं हो, जैसे आपका सुई है, घड़ी है आपकी, तो आप जो ऐसे सुई में चलती है तो उसको, उसको आप एनालॉगी बोल सकते हो। उसके बाद आपका डिजिटल आ गया, जैसे आपका वन टू थ्री नंबरिंग में, जैसे आपकी वेटिंग मशीन आजकल आती है जिस पे अपना वेट करते हो तो उसमें आप होते हो तो उसमें नंबर दिखा था वन टू थ्री ऐसे, जैसे आपका सिक्सटी के जी सिक्सटी फाइव जैसे आ गया, तो उसके बेस पे ही आपका है, तो उसको बोलते हैं एनालॉगी। उसके बाद आ गया आपका तीसरा वाला हाइब्रिड। तो hybrid is a intermixing between analogy and digital, तो पढ़ेंगे हम आगे इसको अच्छे से। उसके बाद आपका पर्पस आ गया, जर्नल पर्पस आ गया, जर्नल क्या गया सबके लिए, journal, it's all about the journal. और दूसरा है याद आपको, तो दूसरा आ गया आपका स्पेशल पर्पस। फर्स्ट आ गया, फर्स्ट आ गया आपका जनरल पर्पस और दूसरा आ गया आपका स्पेशल पर्पस। जनरली आप यूज कर सकते हो, जैसे कि आपका लैपटॉप है, कोई भी यूज कर सकता है, not a big deal at all. But special purpose only use in the field of research. Research, इसको आप रिसर्च में ही सिर्फ यूज होता है ज़्यादातर आपका। अगर आपको, चलो ठीक है, आप यहाँ बैठे हो तो आपको, आप फ़ोन पे टाइप करते हो, ठीक है, इंटरनेट चेक, ये आपका इंटरनेट में खोल के आपकी कल बारिश है नहीं है, तो वेदर, वेदर प्रिडिक्शन तो कौन करता है? सुपर computer करता है यार। आपका वेदर प्रिडिक्शन आपके यही तो करते हैं, ये special purpose computer, normal computer नहीं कर सकता आपका। तो कहने का मतलब है सिर्फ स्पेशल कामों में होता है यूज, ओके। के बाद फिर आ गया आपका कंपोनेंट्स ऑफ computer. कंपोनेंट्स का मतलब होता है कि कोई भी ऐसे पार्ट मिलके जिससे मेन computer बना हो, उसको बोलते हैं कंपोनेंट्स, ओके। तो इसमें आपके आ गया सबसे पहले इनपुट। इनपुट आपका computer के अंदर आप कोई भी इंफॉर्मेशन जब आप अंदर सेंड करते हो तो आपको उसको इनपुट बोलते हो। जैसे आपका माउस आ गया, आपका कीबोर्ड आ गया। शायद मैं जल्दी बोल रहा हूँ क्योंकि मैंने देखा आजकल बच्चे क्या करते हैं, जो भी वीडियो हो टू एक्स में लगाते हैं, तो मैं पहले ही टू एक्स होना चाहता हूँ, मैं नहीं चाहता कि बच्चे टू एक्स में लगाए, ताकि मैं यहीं से टू एक्स का ही बोलूँ। तो उसके अभी उसके बाद आपका आ गया आउटपुट। तो आउटपुट इनपुट तो समझ आ गया ना आपका, जैसे डाटा अंदर इंफॉर्मेशन भेजना हो, जैसे आपका माउस आ गया, कीबोर्ड आ गया, ऑल अबाउट द इनपुट। मैं आपको समझाऊंगा अच्छे से, टेंशन नहीं लो इस चीज़ का। आउटपुट आ गया, कोई भी चीज़ आपका जब डाटा इन्फॉर्मेशन अंदर गई तो वही प्रोसेस होके, प्रोसेस ये टेक्निकल वर्ड आपको समझाऊंगा, इसकी कोई टेंशन नहीं लो, अच्छे से हम फिर से पढ़ेंगे, जस्ट मैं आपको एक आउटलाइन बता रहा हूँ। उसके बाद आउटपुट आ गया आपका, जो डाटा आपने अंदर सेंड किया वो बाहर आ गया। बाहर आ गया, कैसे आ गया बाहर? कहने का मतलब उसका ये है कि जब आपने टाइप किया कि, एग्जाम्पल कर लो कि आपने कोई अंदर टाइप किया कि what is the capital of India, तो वो इनपुट आपने सेंड किया computer में, वहाँ से आपको आया कि the capital of India is New Delhi. तो न्यू दिल्ली ये आपका जो आंसर आया, ये आपका आउटपुट दिया computer ने, प्रोसेस करके आउटपुट दिया, ओके। उसके बाद सीपीयू आ गया, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, इसी को ब्रेन ऑफ द computer भी बोलते हैं, समझ रहे हो ना, जैसे हमारा ब्रेन है वैसे। अच्छा, इससे मुझे एक चीज़ याद आई, मैं आपको थोड़ा थोड़ा सा डिफाइन करता हूँ अलग से ताकि आप अच्छे से समझो, तो ज़्यादा टाइम नहीं लेते हुए। एक अगर मैं ये बोलूँ कि इंसान भी एक computer है, फिर इंसान भी एक computer है, सच बोल रहा हूँ, बताऊँ कैसे? रुको, एक्चुअली मैं, आप देखो कि एक जो इंसान है वो काम ही computer जैसे करता है। लेट करो मेरा नाम सुनील है, मेरे साथ कोई लड़का अंकित है, तो मुझे अंकित बोलता है कि व्हाट इज़ योर नेम, ठीक है, व्हाट इज़ योर नेम। तो उसने मुझे इनपुट दिया और मेरे अंदर इनपुट गया। इनपुट, इनपुट क्या है मेरा? ईयर है, कान से गया मेरे अंदर इनपुट। और प्रोसेस क्या हुआ? ब्रेन में हुआ, प्रोसेस हुआ। व्हाट इज़ योर नेम, कान से अंदर गया, सर पे गया, ये ब्रेन में गया, ब्रेन में प्रोसेस हुआ। प्रोसेस होके ब्रेन को पता चला कि हाँ ये पूछ रहा है, इसको अब हमने वापस दे के आंसर देना है। तो हमने क्या दिया वापस आंसर? माय नेम इज, क्या बोला था, मेरा नाम क्या है? सुनील। तो माय नेम इज सुनील। तो मैंने टंग से आउटपुट दिया। तो समझिए सेम computer का काम करता है, लेकिन computer नहीं है, इंसान computer नहीं है। मैंने एक समझने के लिए बोला था, ऐसा होता computer तो फिर आप रॉबर्ट को बोलते हो छलांग लगा दो यहाँ से, लगा देता है वो। क्यों? ऑलरेडी टिक टिक सारा कुछ अंदर डाटा है, उसको बोलो भाई छलांग लगा दो, मार देगा। आपको बोलो कोई तो उसी, उसी बंदे को मारोगे उल्टा। तो इसलिए computer नहीं इंसान, ये इंसान नहीं। क्यों? We are a emotional social animal, क्योंकि हमारे अंदर इमोशन है और वो चीज़ computer के अंदर नहीं है। जैसे मैंने ऐसे समझाने के लिए बोला था, ये नहीं हो कि कल जाके घर वालों को बोल दो मम्मा मैं तो computer हूँ, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो बोलोगे सर गलत पढ़ा रहे। उसके बाद सीपीयू के बाद आके आपका सीपीयू तो पढ़ा, उसके अंदर तीन हम पढ़ेंगे, ALU arithmetic logic unit, control unit, memory unit. Memory unit में भी अब नीचे दिख नहीं रहा यहाँ पे, आपको बता दूं प्राइमरी और सेकेंडरी मेमोरी पढ़ा होगा, अच्छे से पढ़ेंगे हम इसको, ओके। ये fundamental of computers, evolution, history. Fundamental का मैंने मतलब बताया था कि जो फंडामेंटल है अगर वो नहीं हो, उसी पे स्तंभ था, अगर वो नहीं हो तो बाकी जो जितनी डेवलपमेंट हुई है वो नहीं हो पाती, क्योंकि चीज़ ही नहीं होती। जब कोई चीज़ ही नहीं हो तो आगे कैसे आप ग्रो कर पाते, ग्रो कर पाओगे। तो it means these are the basics, okay. Evolution पढ़ा अभी हमने कि एवोल्यूशन में आपका हिस्ट्री हम पढ़ेंगे, जैसे एबकस फर्स्ट कैलकुलेटिंग ये, ये डिवाइस बना, उसके बाद क्या क्या बना, धीरे धीरे सारे पढ़ेंगे हम। सुपर computer में हमने टाइप ये टाइप्स ऑफ computer में हमने पढ़ा साइज के बेस में super computer, mini computer, main frame, work के बेसिस में हमने आपको पढ़ा हाइब्रिड computer, आपका डिजिटल computer, आपका एनालॉग computer, सारे डिफाइन किए हमने। जनरल पर्पज़ में आपको पढ़ा, आपने स्पेशल पर्पज़ आ गया, एक स्पेशल के लिए कॉमन एक आ गया जनरल, जनरल पर्पज़ और एक आपका आ गया स्पेशल पर्पज़, ठीक है। अब generation of computer, first generation, second generation, third generation, ये सारी जनरेशन हमने पढ़नी है। फर्स्ट जनरेशन क्या था, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, जैसे यूनिवेक इन एक फर्स्ट जनरेशन में था, जैसे उसमें क्या था, स्विचेस बहुत ज़्यादा थी, साइज़ में बहुत बड़ा था, धीरे धीरे साइज़ छोटा होता रहा। क्यों? हमारे पास जब टेक्नोलॉजी थी तो उस लेवल की नहीं थी टेक्नोलॉजी, ओके। इनपुट हम पढ़ेंगे, उसके बाद आपका आ गया components of computer. Components means उसी चीज़ से computer बना हुआ है, कंपोनेंट्स वही चीज़ जुड़ के कोई एक चीज़ बनी है। अब बोलेंगे ह्यूमन बीइंग जो बना हुआ है वो किससे, ब्रेन, किडनी, ये सब तो एक कंपोनेंट इसी चीज़ से बना हुआ है, तो that is component. Input, mouse वगैरह आपको मैंने बताया, आउटपुट बताया, एक इंसान की एग्जांपल बताई, प्रोसेस, एएलयू आ गया, कंट्रोल यूनिट आ गया, मेमोरी यूनिट मैंने आपको बताया, प्राइमरी सेकेंडरी मेमोरी, ओके।
तो ओ, क्या बोलते हैं उसके बाद आपका other important topics of the computer, कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स से मैंने अलग से ये डिफाइन किया, सब हम अच्छे से पढ़ेंगे, बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। ऑपरेटिंग सिस्टम सबसे पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट, उसके बाद हार्डवेयर पता है सबको, सॉफ्टवेयर ये भी पता है। अब मैं ऐसे नहीं ना बोलूँगा, आप बोलोगे सर आप जब हमें पता है तो हम क्यों पढ़ने आएँगे। मेरा कहने का मतलब अभी बेसिक है, आगे पढ़ाऊँगा आपको मैं। Open source software, close source, software के अंदर ही ओपन एक close, BIOS basic input output system बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, एक दो क्वेश्चन आएँगे आएँगे गारंटी है। पेरिफेरल डिवाइसेस ये भी पढ़ेंगे हम अच्छे से। उसके बाद ईमेल, ईमेल भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Computer लैंग्वेजेस, एक्चुअली मैं लैंग्वेजेस से क्वेश्चन आते बड़े कम है, लेकिन फिर भी बेसिक जानने के लिए थोड़ा आप, क्योंकि जब कंपाइलर से क्वेश्चन आते हैं, इंटरप्रेटर से क्वेश्चन आते हैं, high level language to low level language, तो वहाँ पे कभी-कभी इनडायरेक्टली पूछ लेते हैं, तो हम इनको फिर भी पढ़ लेंगे। Computer virus and antivirus ये भी अच्छे से पढ़ना है, फर्मवेयर पढ़ना है, ह्यूमन वेयर पढ़ना है, और कुछ इंटरनेट पढ़ना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये सबसे ज़्यादा लेंथी टॉपिक और टाइम खाएगा। उसके बाद आपका एल्गोरिथम पढ़ेंगे हम, small terms use in computer और कुछ छोटे छोटे टर्म्स यूज हुए हैं वो पढ़ेंगे हम, डेफिनेशन जिसको बोलते हैं, एमसीक्यूज। और एक चीज़ मैं लिखना भूल गया, आपका माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, उसके अंदर आपके सारे आ जाते हैं, M S Word, M S Excel जो भी है, तो ये सब आपका आ गया। अब हम आपको स्टार्ट करेंगे कहाँ से, इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करते हैं हम। वीडियो ज़्यादा लंबी ना बने तो इंट्रोडक्शन थोड़ा आज हम आपको एक पहला वाला पार्ट आज हम आपको बता देंगे, फिर कल से आगे आगे स्टार्ट करेंगे। हमने सारा पढ़ा फ्लो चार्ट, तो अभी हम इंट्रोडक्शन पढ़ने जा रहे हैं। सबसे पहले इंट्रोडक्शन, ओके, सबका फ्लो चार्ट समझा अभी हमने ऊपर ऊपर से, तो अब हम इंट्रोडक्शन पढ़ने जा रहे हैं। तो इंट्रोडक्शन में सबसे पहले हमने पढ़ना है computer की डेफिनेशन क्या है, फुल फॉर्म क्या है, फादर कौन है उनका, वगैरह वगैरह। तो सबसे पहले computer की जो फादर है वो है चार्ल्स बैबेज। स्पे-, स्पेलिंग देख लेना क्योंकि बुक हर जगह मिल जाएगी, तो कंसेप्ट समझो, ओके। ऐसे भी मैं स्पेलिंग, स्पेलिंग पे कम ही बिलीव करता हूँ, मैं ज़्यादा कंसेप्ट पे। Computer साइंस फादर कौन सा है, साइंस, ये आ गया सिर्फ computer, ये क्या आ गया computer का फादर आ गया चार्ल्स बेबेज, computer साइंस का फादर आ गया आपका एलन Tuning. Okay, computer जो वर्ड है वो derived from the Latin word, जिसका मतलब होता है computer, computer, C O M P U T A R E, computer. Computer का मतलब होता है C L C U L A T E, calculate, मतलब कैलकुलेशन करना। अब हमें computer की नीड क्यों पड़ी जब इंसान का ब्रेन कोई गॉड ने कम बनाया क्या? इस, इसलिए हमें computer की नीड पड़ी क्योंकि ह्यूमन ब्रेन जो है वो सबसे पूरे अर्थ में सबसे विकसित बोल सकते हो आप, सबसे वेल डेवलप्ड ब्रेन है। लेकिन फिर भी हमें नीड पड़ी इस तरह की चीज़ों की। क्यों? क्योंकि हमारे अंदर एक प्रॉब्लम है, हम जो चीज़ स्टोर करते हैं ना तो अगर बार बार याद नहीं ना करें तो भूल जाती है हमें। थोड़ा स्लो, जैसे अगर कुछ मुझे कैलकुलेशन दे दी यहाँ दस पंद्रह, हालाँकि मेरा तो <laughs> मैथ वीक है, लेकिन किसी इंटेलिजेंट को भी ले आओ फिर भी इतनी जल्दी कैलकुलेशन नहीं कर पाएगा। तो इसलिए हमें इसकी नीड पड़ी कि कैलकुलेशन जल्दी हो, स्लो काम था फास्ट हो, कैलकुलेट। इसको थोड़ा डिफाइन करने से पहले एक चीज़ आपको मैं बोलूँगा, कंफ्यूज मत होना कि लैपटॉप और ये सभी computer है, सब कुछ computer है। सब कुछ का क्या मतलब है? ये नहीं कि इंसान, सब कुछ का मतलब है कि जो भी चीज़ कैलकुलेट करे, मतलब इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो कैलकुलेट करे या कैलकुलेट ना भी करे, कैलकुलेट करे या कैलकुलेट ना भी करे, इसका मीन्स, इसका मतलब क्या है कि आपकी वॉच ये भी कैलकुलेट है, ये भी एक क्या है, computer है। हमने पीछे पढ़ा था ना किसमें, वर्क के बेसिस पे computer डिफाइन किया था। एक क्या किया था वर्क के बेसिस पे, डिजिटल computer, एनालॉग computer. तो डिजिटल मैंने बताया था कि जो वॉच होती है तो दैट्स आल्सो ए computer यार। तो computer की डेफिनेशन अब ये समझना कि computer के ये नहीं है कि लैपटॉप ही computer गया, ओके इनपुट क्या हुआ, ये प्रोसेस हुआ और ये आउटपुट मिला, बस इतना समझना। Computer कोई भी चीज़ होती है जिसको हम इनपुट देते हैं, उसको प्रोसेस करता है, उसको एक इनपुट क्या होता है आपका, कोई भी चीज़ जो अभी रॉ फॉर्म में है, मतलब हमें कुछ चाहिए ना तो ये इंफॉर्मेशन ही ना हमारे पास, जैसे ऐसे एक रॉ फॉर्म एक डाटा है, क्या अभी इनपुट एक डाटा हमें अंदर computer के अंदर हम सेंड करते हैं through the various methods, inputs के मेथड से, जैसे आपका कीबोर्ड से भी कर सकते हो, माउस से भी कर सकते हो, ओके। उसके बाद आपका आ गया ये इनपुट प्रोसेसिंग। इनपुट किसके फॉर्म में, आप बिट के फॉर्म में सेंड करते हो, बिट। अब पढ़ेंगे हम बिट कैसा है, आगे क्या है। तो आउटपुट क्या है आपका, आउटपुट होता है जो आपका स्टोरेज भी आप कर सकते हो, किसमें, आउटपुट में। आउटपुट मिलने के बाद आपको तो एक जैसे computer ने आउटपुट अगर आपका, आपने अपनी एग्जांपल करो टेंथ की मार्कशीट निकालनी है, आपने स्कैनर में डाली, computer में प्रोसेस हुआ, प्रोसेस निकाल के आपके प्रिंटर में निकली और वो आपके पास एक रह गई, और आप चाहोगे तो वही जो हार्ड कॉपी आपको मिली, उसी की सॉफ्ट कॉपी आप computer में भी स्टोरेज कर सकते हो। तो उसको बोलते हैं कि आपके यहाँ पे मेमोरी में तो आपके यहाँ पे प्रोसेस भी हुई, साथ में आप स्टोरेज भी कर सकते हो, एक टेम्परेरी स्टोरेज, एक परमानेंट स्टोरेज। ये हम पढ़ेंगे कहाँ पे, मेमोरीज में, कि रजिस्टार क्या है, बाकी जो हायरार्कीज मेमोरीज है, कैश मेमोरी आ गया, वगैरह वगैरह। ओके, तो इंफॉर्मेशन इनपुट समझे आप, प्रोसेसर समझे, आउटपुट समझे, ठीक है। अब इसमें एक चीज़ अब मेन आपको मैं समझाऊंगा कि अब बिट, तो अभी हमने पीछे पढ़ा, अभी हम आपको इंट्रोडक्शन ऑफ computer जो पहले पढ़ा, अब सेकंड पार्ट हम उसका पढ़ रहे बिट। मेन चीज़ बिट, बिट क्या है, मैंने क्या बोला था, बिट जो हम इनपुट, जैसे हम इनपुट देते हैं कोई भी डाटा, तो उसको क्या होता है, प्रोसेस होता है कहाँ पे, सीपीयू में, और आपका आउटपुट मिल जाता है। ओके, ये computer एक सिंपल आर्किटेक्चर है, इनपुट, प्रोसेस और आउटपुट। इनपुट हम किसके फॉर्म में देते हैं, बिट के फॉर्म में देते हैं। अब इनपुट देते क्या है, जैसे अब आपको क्या लगता है कि आप लिखोगे कि व्हाट इज़ योर नेम, तो computer को दोगे, जैसे आप सिंपल लिख सकते हो कि what is the name of Indian PM, तो आप लिखोगे तो क्या मतलब है, computer ये समझ आएगा ये कह, ये कह रहा है कि what is the name of, नहीं समझेगा, लेकिन अलग लैंग्वेज में समझेगा, तो उसको बोलते हैं मशीन लैंग्वेज। तो computer वही लैंग्वेज समझते हैं, जीरो और वन बस, इसी को कोडिंग का होता है, zero one zero zero A का बना लेंगे, बी का जीरो वन जीरो जीरो, तो ये अभी हम समझेंगे कैसे बनाएंगे, इसी को बोलते हैं मशीन लैंग्वेज, बाइनरी लैंग्वेज। जैसे बिट का मतलब होता है smallest unit of the bit, क्या होता है, स्मॉलेस्ट यूनिट, सबसे छोटा यूनिट होता है ये मेमोरी में। तो कैसे, अब देखो समझो, जैसे मैंने कुछ भी एक बाइनरी लैंग्वेज में कोई एक लंबा सा वर्ड लिख लिया, one zero one zero zero one seven zero zero one zero zero one. अब अब बोलोगे जीरो वन जीरो जीरो क्यों लिखा, क्योंकि बाइनरी लैंग्वेज में आप कुछ भी लिख लो, अभी जस्ट मैं समझाने के लिए बोल रहा हूँ आप तो सिक्सटीन वर्ड मैंने पूरे बनाए ये, ताकि मैं फिर समझाऊंगा ये क्यों लिखे मैंने, ताकि वो एक प्रॉपर बन पाए जो मैं सम, समझाना चाह रहा हूँ आपको। जैसे ये एक है, इसमें से कोई भी सिंगल लिखो, ये एक बिट है, एक बिट है, इसमें जीरो भी बिट हो सकता है और वन भी बिट हो सकता है, लेकिन सिंगल हो सकता है। ये नहीं कि ये आप दो मिला के एक ही बोलोगे एक बिट हो गया ना, बिट मतलब सिंगल स्मॉलेस्ट, जीरो या बिट है या वन बिट है, आर में है ये दोनों नहीं है, आर है, मतलब ये भी बिट है ये भी बिट है, इसको बोलते हैं bit, smallest unit of the memory. उसके बाद बिट के बाद आप जाओगे, अगर जैसे आप बोलते नहीं है कि four bit is equal to one, ये four bit is equal to one nibble, उसके बाद eight bit is equal to one bytes, क्या मतलब है इसका? यही तो मतलब है जो मैं बोल रहा हूँ। कैसे? वन बिट है ये, ठीक है। अब फोर निबल है, वन टू थ्री फोर, इसको मिला दो फोर को, क्या हो गया, ये निबल हो गया। उसके बाद आप एट बिट है, one two three four five six seven eight, इन एट को मिला लो, यह क्या आ गया आपका, बाइट्स आ गया, one byte, one bit one nibble one byte, कोई दिक्कत ही नहीं है। बिट आ गया स्मॉलेस्ट यूनिट, बाइट आ गया चार, वन बिट मतलब ये चार मिलके तो एक बाइट बन गया, एक निबल बन गया। फिर आठ बिट मिलके तो एक बाइट मिल गया, बाइट मिल गया। वैसे बाइट मिल मिल के फिर K B M B G B फिर ऊपर चलता रहता है। जितना स्टोरेज हैवी होगी तो उतना ये बिट बिट ऊपर ऊपर बढ़ता ऐड होता रहता है। जैसे बोलते हैं कुछ लाख बिट मिल के वन जी बी बनता है जैसे, तो वैसे ये धीरे धीरे ऐड होते रहते हैं। अब मैं आपको सिंपल में समझाऊंगा कि बिट ये एक्चुअली में काम कैसे करता है। अब मैं आपको समझाऊंगा कि बेसिकली बिट ये जो है, बिट जो है ये काम कैसे करता है। तो अब यूँ समझो कि जैसे अगर आपको computer में अंदर समझ लो, आपको अगर computer में अनिल नाम अंदर भेजना हो, गैस करो A N I L Anil, ठीक है, सिंपल नाम है, छोटा है इसलिए मैंने लिख दिया, किसी का भी लिख सकते हैं, आप लोगों का भी लिख लिया, ठीक है। बिट सिंपल नाम ले लिया मैंने A N I L Anil, okay. तो अब इसमें है क्या बिट में, आपने computer सीधा अगर बोला अनिल तो computer नहीं ना समझ पाएगा, तो computer ने एक कोडिंग रख दी है, ए की अलग कोडिंग है, एन की अलग है। जैसे ए की कर लो zero one zero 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 one one आठ, आठ, ये आठ मैंने क्यों लिखा, क्योंकि आठ मिलके क्या बनता है, एक करैक्टर बनता है। क्या बनता है, आठ बिट मिलके एक करैक्टर, बिट मिलके क्या बनता है, एक करैक्टर बनता है। तो वैसे ही zero one zero one zero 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 one zero one zero one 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 zero one zero one one zero one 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 zero. तो अब क्या समझे आप इस चीज़ से, कुछ समझ नहीं आई, नहीं आई समझ, पता है मुझे। सिंपल समझो कि ये जो है आठ वर्ड का मतलब आठ बिट मिल के एक वर्ड बनता है। वर्ड मतलब कि अब एक करेक्टर बनता है, करेक्टर मतलब ए, ए के एक करेक्टर है, एन भी एक करेक्टर, आई भी एक करेक्टर, मतलब एक सिंगल करेक्टर है। वैसे ही ये सारे वर्ड आप computer भेजेगा जीरो वन जीरो जीरो, ये सारे आगे ऐसे लाइन में जीरो वन, फिर उसके आगे जीरो इधर आ जाएगा, फिर उसके आगे ये, उसके आगे ये, ये सब मिलके एक लंबी सी लाइन बन जाएगी, तो computer समझ जाएगा ये अनिल, इसका मतलब है ए एन I L.
ये ऐसे कोड करेगा। तो मतलब बिट कैसे कोड होता है? बिट होता है कोड। अब जैसे हम कुछ भी इंफॉर्मेशन भेजते तो सिंपल इस कोड में चेंज करेगा, computer को देगा इनपुट के फॉर्म में, प्रोसेस होगा, आउटपुट देगा और हमें रिजल्ट मिलेंगे। समझा? बिट की कोई कंफ्यूजन नहीं ना है, है तो फिर से एक बार बता दूंगा आपको मैं। बिट स्मॉलेस्ट यूनिट है, क्या है? स्मॉलेस्ट यूनिट है मेमोरी का। इसमें होता क्या है कि आपका एक सिंगल है ना, जैसे बाइनरी लैंग्वेज में computer समझता है जीरो और वन की लैंग्वेज में, तो जो बिट है वो एक जीरो भी हो सकता है और वन भी हो सकता है, टू नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि computer जीरो और वन ही समझता है लैंग्वेज। तो बिट क्या एक लैंग्वेज है computer की, स्मॉलेस्ट यूनिट है लेकिन लैंग्वेज का। तो जीरो वन, और आप बोलोगे कि सर अब अनिल का जीरो वन ही क्यों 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 नहीं है, दो ही हो, इतना हमें क्यों नीड पड़ा? क्योंकि अब देखो ए से जेड तक अल्फाबेट है और भी बहुत सारे वर्ड्स है, तो हमें एक ओवरलैप में दिक्कत हो जाएगी। अगर जीरो वन ही होगा तो ठीक है, पाँच का तो रख लोगे आप, उसके बाद दिक्कत आ जाएगी। इसलिए आठ मिलके एक एक करेक्टर बनाते हैं। तो वैसे ही इस चीज़ का, जैसे अगर ये सिंबल साइन हो तो इसका अलग करेक्टर होगा, ये अलग होगी नंबरिंग, शायद ए का वन का इधर आ जाए। मैं जस्ट ऐसे समझा रहा हूँ, हालांकि ये जो एग्जैक्ट ए का ये नहीं है, अलग कुछ है, लेकिन एक जस्ट कंसेप्ट समझाने के लिए मैं बोल रहा हूँ। तो वैसे ही ए एन I L Anil का सबका अलग आ गया, फिर वैसे ही संजय, कुछ भी नाम हो वट एवर, तो वैसे ही एक लाइनअप बनता है। तो बिट समझ गए आप। अब बिट आप, आप बताओगे कि सर जब बिट था तो ये आठ, ये क्या बोलते हैं, ये हमें निब्बल की क्यों नीड पड़ी? तो बिट एक छोटा सा है और इस एक छोटे में हम इतना एक मैनिपुलेट नहीं कर पाते सारी इंफॉर्मेशन, एक वो ओवरलैप हो जाती है, तो इसलिए हमें बाकियों की नीड पड़ी। तो डन। तो आज का हमने किया ये कंप्लीट किया, लगभग आपका इंट्रोडक्शन कंप्लीट किया computer का। फादर आपने पढ़ा, फादर ऑफ computer पढ़ा हमने, Charles Babbage, father of computer sciences पढ़ा एलन ट्यूरिंग। उसके बाद हमने computer पढ़ा, computes which mean to calculate, computer which means to calculate, Latin word से आया हुआ है। उसके बाद हमने पढ़ा इनपुट, प्रोसेस, आउटपुट। आउटपुट आप स्टोर कर सकते हो मेमोरी में, और जो आप एक जब ए, जब आप कोई प्रोग्राम चला रहे होते हो, कुछ भी कर रहे होते हो, प्रोसेस कर रहे होते हो, तो उस टाइम भी तो मेमोरी चाहिए computer को, बैकअप मेमोरी, ताकि वो चलता रहे उस टाइम पे उसको। जैसे जैसे आप बाइक चलाते हो तो उस टाइम आपको एक टैंकी से थोड़ा थोड़ा फ्यूल मिलता रहता है, वैसे ही यहाँ पे भी थोड़ा थोड़ा आपको स्टोरेज देती रहेगी तभी तो चलता रहेगा computer. नहीं तो आप अगर दो किसी पेन ड्राइव में स्टोर कर दी, आपको इन्फॉर्मेशन गई पेन ड्राइव में चले गई, वो प्रोसेस तक तो पहुँचेगी नहीं ब्रेन तक, तो इसलिए वो साथ में रहता है। तो एक वो रजिस्ट्रार वगैरह होता है, वो पढ़ेंगे अभी हम डीप में, जब हम कहाँ पे पढ़ेंगे, जो मैंने आपको ग्राफ पढ़ाया था तो वहाँ पे मेमोरी यूनिट था, उसमें पढ़ेंगे हम। तो उसके बाद बिट समझाया, बिट मैंने बताया कि computer बाइनरी लैंग्वेज समझता है और जीरो और वन। तो बिट जो होता है सबसे smallest unit of the memory होता है, इसमें ज़ीरो या वन भी होता है। जैसे मैंने आपको बताया ज़ीरो वन ज़ीरो नाइन, ये zero one zero one zero zero zero, तो ए एक आ गया बिट, ज़ीरो भी एक बिट आ गया। इसको कुछ भी कर लो तो ये सिंगल सिंगल अलग अलग बोलोगे तो एक एक बिट आता है ये। उसके बाद चार ये मिला दो तो एक क्या बन जाता है, निबल बन जाता है। थोड़ा बहुत ठीक ही कमांड है मुझे computer में। Thank you.